So hello and welcome guys, welcome to my channel. आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं GTA San Andreas। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, because हर दूसरे तीसरे दिन हम ऐसी वीडियो लेकर आते रहते हैं और बहुत ही सारे अमेजिंग शॉर्ट्स भी बनाते रहते हैं। तो भाई आज मेरे को स्वीट, जो कि मेरा कज़न ब्रदर है, उसने मुझे मिलने के लिए बुलाया है। उसका कहना है कि भाई आज वो टाइम आ गया है जब हमें अपने बाकी रिलेटिव से, जो कि इसी सिटी में रहते हैं, उनसे रीयूनाइट करने की ज़रूरत है, because अब हमारी गैंग हो गई है बड़ी और अब टाइम आ गया है ये सबको ये बताने का कि भाई अब हमारी गैंग का राज यहाँ पर होने वाला है। तो भाई उसके लिए मैं आ गया हूँ स्वीट के घर पे। आज हम करने वाले हैं इसी के रिलेटेड एक मीटिंग के भाई कैसे कैसे हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, और आज हम फाइनल कर लेंगे कि भाई हम किस एरिया से स्टार्ट करेंगे इस पूरे शहर पर कब्ज़ा करना। Because आपको भी पता है कि यहाँ पर दो या तीन गैंग ऐसी हैं जिनके बीच में गैंग वॉर चल रहा है। एक तो ग्रीन गैंग है, एक पर्पल है और एक वो है जो लाइक ऊपर शर्ट भी नहीं पहनती है, नंगे पुंगे गैंग जिसको बोलते हैं। तो उस गैंग के साथ हमारा थोड़ा सा अभी छत्तीस का आंकड़ा चल रहा होता है। तो भाई जब स्वीट के घर पे मैं पहुंचा तो एक मोटा आलू ऑलरेडी बैठा हुआ है यहाँ पे, बिग स्मोक, और राइडर भी बैठा हुआ था अपना गांजा फूकते हुए।
That's enough, fellas. No more base in
तो भाई हम यहाँ पे जब पहुँचे तब पूरा डिसाइड हुआ, स्वीट ने पूरा बताया कि भाई हमारा जो दूसरे एरिया में जो लाइक रिलेटिव्स रहते हैं आज हमसे उनसे मिलने जाएंगे और उनसे मिलके ये डिसाइड करते हैं कि भाई हमने कैसे कैसे स्टार्ट करना है और भाई मिल के रहना पड़ेगा तभी ये चीज़ें कर पाएंगे।
while we argue among
वो अलग एरिया में रह के वहाँ पर धाक जमा रहे हैं, हम अलग एरिया में रह के लाइक पूरा साम्राज्य बना रहे हैं, ऐसे नहीं हो पाएगा, हमें साथ मिल के चलना पड़ेगा तभी ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। पर बिग स्मोक भाई इसमें बीच में उठ के बोलता है कि यार ऐसे सारी चीज़ें ठीक नहीं होती हैं, बट फिर भी अगर तू बोलता तो चलते हैं। भाई मुझे थोड़ा थोड़ा यहाँ पर बिग स्मोक की बात में थोड़ा सा यहाँ पे जो होता है ना लाइक मना करने वाला या फिर ऑब्जेक्शन उठाने वाला ऑब्जेक्टिव था साउंड किया बिग स्मोक का। तो बिग स्मोक की इस बात को सुन के मुझे थोड़ा सा अजीब लगा, बट मैं उसको लेकर अभी फ़िलहाल चल दिया हूँ।
Crash the car again?
ये लोग फुल मज़े में बातें कर रहे हैं, मेरे से कह रहे हैं भाई ठोक वोक मत देना रास्ते में, ध्यान से चलाना एंड ऑल।
Get practically turned himself. And I
मैं उनको बोल रहा हूँ भाई मत सिखा मत सिखा, मेरे को मत सिखा बस। हाँ तो भाई उसके बाद हम लोग जा रहे हैं सेम उसी सिटी की तरफ जहाँ पर हमारे बाकी रिलेटिव्स रहते हैं, पुलिस वालों की गाड़ियों से बच के, because बिना बात की पुलिस क्यों छेड़नी है यार।
You know me, sweet. Cool as a Shaolin monk.
तो वो Location almost हमारे राइट साइड में ही है, थोड़ा सा आगे जाके बस हमें पहुंचने वाले हैं हम लोग।
Your implications. Sweet's just saying you're a natural killer.
Sweet अभी भी लाइक वही चीज़ें बोल रहा है कि भाई मिल के चलने में ही फ़ायदा है, अकेले रह के कुछ नहीं होता है एंड ऑल। और big smoke मुझे कहीं ना कहीं उस पॉइंट पे डिसअग्री होता हुआ नज़र आ रहा है।
Trying to say, always cool.
I don't know उसका रीज़न क्या है, बट आज बिग स्मोक और राइडर दोनों थोड़े से अलग लग रहे हैं। भाई एरिया में हम लोग पहुंच चुके हैं, सामने ही हमारे सारे रिलेटिव अवेलेबल हैं, लाइक भाई, कज़न, दोस्त सब लोग अवेलेबल हैं जो कि हमारी ग्रीन गैंग का ही हिस्सा है, पर रहते दूसरे एरिया में हैं।
Down with these boys.
तो भाई हम लोग जैसे ही पहुँचे हैं लाइक स्वीट उतर के अंदर गया है बात करने के लिए, हमको बोल रहा है भाई बाहर ही रुकना, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मैं बस बात करके आया, फिर मीटिंग करेंगे किसी और दिन, फ़िलहाल तुम लोग यहीं रुको। तो भाई हम लोग अंदर बात कर ही रहे थे, तब तक फिर ये मोटा आलू बोला कि भाई ऐसे ऐसे हैं, यहाँ पे नहीं करना चाहिए। भाई तभी हमें पता चलता है कि ऊपर एक पुलिस का हेलीकॉप्टर आ गया है, जो कि किसी भी एंगल से हम लोगों से बात करने के लिए तो नहीं आए हुए थे, ये आए हुए थे आज कुछ बड़ा करने के लिए। भाई इन्होंने सीधा उतार दिए नीचे कमांडर, और भाई मुझे लग रहा है कि आज कुछ तो कुछ होने वाला है और पक्का किसी दूसरी गैंग ने इनको टिप दी है। भाई इतनी देर में उस मोटे आलू ने अपनी औकात दिखा दी और गाड़ी में बैठ के वो राइडर को लेकर निकल गया। भाई मुझे ये चीज़ बिल्कुल नहीं समझ में आई कि ऐसा क्यों हुआ है कि वो जो पुलिस वाले उतरे उन्होंने सीधा हमारी ग्रीन गैंग पे हमला करना स्टार्ट कर दिया है। और भाई मुझे अभी जो चिंता है वो है सिर्फ और सिर्फ मेरे कज़न ब्रदर स्वीट की, because यार जैसे मैं घर के अंदर घुसा हूँ ना, वो लोग छत से भी उतरे हैं और उन्होंने बंदों को मार मार के गिराना स्टार्ट कर दिया। जहाँ जा रहा हूँ वहाँ पे बंदों की लाशें पड़ी हुई हैं। एंड भाई मैं अपने भाई को ऐसे तो नहीं छोड़ने वाला हूँ यार। ये पुलिस वाला आया मुड़ते हुए, मैंने उसको मोड़ के रख दिया। भाई गैलरी में भी लाइक पुलिस वाले खड़े हुए हैं, इन्होंने ऑलरेडी अपनी लाइक जगह ले ली है यार। अब भाई ये कैसी जगह है यार, यहाँ पे तो हर जगह लाइक हरे फूल निकलते आ रहे हैं। हरे फूल आप समझ रहे होगे किसको बोला मैंने। हरी एक तो गैंग है, एक हरा फूल है। तो भाई हर जगह ओए होए यार, यहाँ पे तो हर जगह पुलिस वाले हैं भाई, हर जगह मेरी जो हरी गैंग के बंदे हैं उन पे गोलियाँ चलाई जा रही हैं। मुझे बहुत बुरा फील हो रहा है यहाँ पर, और सबसे गंदा फील इसलिए हो रहा है कि जो बिग स्मोक और राइडर हैं ये भाग कैसे गए यार यहाँ से, इतने टफ मोमेंट में छोड़कर कैसे भाग गए। अब मैं अकेला इनका सामना कर रहा हूँ और वो दो भी होते तो शायद और अच्छे से सामना कर पाते, बट उनका भागना मुझे नहीं समझ में आया। तो भाई जो मेरा कज़न ब्रदर है वो यहीं आसपास किसी रूम में है, उस तरह लाइक सिग्नल मुझे मिल गया है मोबाइल का। और भाई यहाँ पर और पुलिस वाले हैं यार, और मेरे पास कोई भी बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं है अभी फ़िलहाल। एक पुलिस वाला ऊपर है जिस छत की ओर लेकर मुझ पर गोलियाँ चला रहा है, इसको मारना पड़ेगा। मेरा भाई का मुझे समझ नहीं आ रहा है, उसको लेकर बस यहाँ से निकलना है यार, अब नहीं समझ में आ रहा है ये चीज़। पर ये चीज़ मैं ज़रूर पूछने वाला हूँ कि भाई वो मोटा आलू और वो नशेड़ी भागा क्यों है, भागा क्यों यहाँ से? Because ऐसे मोमेंट में ही तो लाइक जो दोस्त होते हैं वो काम आते हैं। ये पुलिस वाले उल्टे लटक लटक के गोलियाँ चला रहे हैं, तो हमें समझ में आ रहा है कि इन्होंने प्रोफेशनल कमांडोज बुलाए हैं इस बार ये मिशन कंप्लीट करने के लिए। एंड मुझे अभी भी बड़ा अजीब लग रहा है कि वो लोग गए क्यों। भाई एक और आया मुड़ते हुए, इसको मैंने मोड़ के रख दिया फिर से। तो भाई ये रहा स्वीट। मुझे ये नहीं समझ रहा ये बंदा खड़ा क्यों था यार यहाँ पे, मेरा ही वेट कर रहा था, मेरे आने से ज़्यादा बुलेट प्रूफ मिलेगी तेरे, बुलेट प्रूफ जैकेट बन जाएगी तेरी। तो भाई हम लोग ऐसे ही करके ऊपर छत पे निकल आए हैं, और छत पे भी पुलिस वाले हैं भाई, छत पे भी पुलिस वाले हैं।
पर पुलिस वाले होने से कुछ होता नहीं है। स्वीट को कुछ मैं होने दूँ दूँगा नहीं, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ उन लोगों को। भाई है मेरा, और मेरे भाई को कुछ ऐसे कोई भूल जाएगा तो ऐसे छोड़ थोड़ी दूँगा मैं। तो भाई हेलीकॉप्टर बच गया है अकेला, जो कि फायरिंग तो कर रहा है अभी भी, पर इस फायरिंग वाले हेलीकॉप्टर का भी कुछ होने दूँगा नहीं मैं। तो भाई हेलीकॉप्टर भी गया है यहाँ से, डन। अब हम जा रहे हैं स्वीट के साथ भागते हुए, और मैंने मोटे आलू को फ़ोन किया कि भाई अब तू भाग तो गया, पर अब हमें लेने आ, मुझे नहीं पता कैसे आएगा, पर लेने आ, और फिर मैं तेरे को बाद में बताता हूँ कि लाइक क्या किया तूने आज। तो भाई यहाँ से चलते चलते हम लोग आ गए हैं बाहर की तरफ से गेट पे, और ये पीछे वाला रास्ता लेके हम मेन रोड पर आ गए हैं। भाई अभी भी मुझे लगता है पुलिस वाले इतना ईजीली तो छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हमने इस बार पुलिस वालों को भी मारा है। पुलिस वालों की पूरी फोर्स अभी दोबारा वापस आने के लिए रेडी है, और ये मोटा आलू फाइनली आ तो गया है यार। पर ये दोनों जिस तरीके से एक दूसरे को देख रहे हैं ना अभी, मुझे कुछ तो अभी भी गड़बड़ लग रही है। पुलिस वाले अभी भी पीछे हैं। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि इस गाड़ी के अंदर कोई चिप लगी और पुलिस वालों को पता है कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि इतनी सटीक लोकेशन हमारे पहुँचते के साथ ये लोग वहाँ पर कैसे पहुँच गए होटल में। इस मोटे पे और इस नशेड़ी पे कुछ तो शक है मुझे। अब ये दो पुलिस की गाड़ियाँ आ रही हैं, इनसे बचाना है कुछ भी करके। गाड़ी की हालत भी देखनी है, गाड़ी की हेल्थ अगर कम हुई तो गाड़ी फट जाएगी। उससे पहले हमें इन, हमें इन पुलिस की गाड़ियों को यहाँ से ब्लास्ट कराना पड़ेगा। और नहीं यहाँ सिर्फ ये थोड़ी और भी तो हैं।
Shoot everybody, motherfucker.
या टायर पे गोली मारता हूँ, टायर पे गोली मारता हूँ, टायर पे मार, टायर पे मार। भाई टायर पे गोली मार दी, उससे गाड़ियाँ फिर भी बहुत लाइक स्ट्रांगली चला पा रहे हैं वो लोग। और इतनी सारी गाड़ियाँ हमारे ही रास्ते में क्या कर रही हैं? ये प्री प्लान हुए बिना तो हो पॉसिबल ही नहीं कि हो जाए। ये सब कुछ प्री प्लान था। और भाई गाड़ी की हेल्थ हमारी 50% से नीचे आ चुकी है। मुझे लग रहा है कि ये खेल बहुत ज़्यादा देर चलने वाला है नहीं अब। और भाई बाइक से भी पीछा करने लगे हैं लोग अब। और बाइक पे ना सबसे मेन चीज़ ये होती है कि बाइक अगर आप, आपके आसपास है तो वो आपकी गाड़ी के ऊपर भी कूद सकते हैं, जैसे कि ये कूद गया। पर कूद जाएगा तो छोड़ूँगा थोड़ी तुझे। गाइस अगर ये मिशन सेफली कंप्लीट हो जाता तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, वीडियो को कर देना सब्सक्राइब, और कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्या इस मोटे के दिमाग में कुछ गलत चल रहा है। अगर हाँ तो मुझे प्रिपेयर होने के लिए टाइम मिल जाएगा और फिर आपके लिए और अच्छी वीडियो में लेकर आ पाऊँगा।
Hey, CJ, watch to the left.
तो भाई फ़िलहाल ऑलमोस्ट सारे पुलिस वाले हमसे दूर होते जा रहे हैं। एक ही लास्ट गाड़ी हमारे पीछे बची हुई है, इसको भी ब्लास्ट कर देंगे। एक नहीं यार, ये तो तीन हो गई भाई।
Idiot hanging off the back of the car.
मेरी गन हो गई है लॉक, ठीक से चल नहीं पा रही भाई। ये बंदा भी गया, ये भी गया, नाइस। ये लास्ट की दो गाड़ियाँ बची हैं मेरे हिसाब से, इसके बाद तो हम बच जाएंगे यार।
डन, ये भी लास्ट गाड़ी थी, इस पर भी लाइक इस पर भी आग लग चुकी है, ये भी ब्लास्ट हो गई। भाई पीछे एक और गाड़ी थी यार, वो हमारे पीछे नहीं आई, थैंक गॉड। यहाँ पर भी एक गाड़ी है यार, क्या चल क्या रहा है। तो भाई मैंने इन दो बंदों को टक्कर मारी, इसमें से एक तो गाड़ी के ऊपर ही चिपक गया है और गाड़ी की हेल्थ बिल्कुल ना के बराबर बची हुई है अभी। भाई इस बंदे के हाथ पैर टूट चुके हैं पर फिर भी ये रोकने के लिए पूरा रेडी है। और सामने से आ रहा है हेलीकॉप्टर। भाई ये पुलिस वालों की हरकत तो नहीं होती है यार, क्या हेलीकॉप्टर से वो हमें काटने के लिए आ रहे हैं, पुलिस वाले ऐसे थोड़ी करते हैं। और भाई फाइनली मोटे ने कुदा दी है गाड़ी इस बैनर के ऊपर से और हम लोग पहले ही चारों के चारों उस गाड़ी से बाहर कूद गए थे। फाइनली हो गया यहाँ पर गाड़ी के साथ ब्लास्ट और हम लोग बच गए क्या? हाँ बच गए, हम चारों लोग बच गए हैं। पुलिस से हो गया हमारा पीछा ख़त्म और भाई पुलिस हट चुकी है। तो गाइज़ ये मिशन बहुत ही ज़्यादा डेडली था। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्या ये दोनों हमारे खिलाफ हैं या हमारे साथ हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने घर वालों का रखो ध्यान और सबको राम राम। और राम मंदिर खुलने की खुशी में आप सबको बहुत बहुत बधाइयाँ। जय श्री राम।